Vrishabha rashi वाले दोस्तों, वर्ष के अंतिम तीन माह में आपकी राशि पर महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेंगे, जो कि समय को महत्वपूर्ण बना देंगे। लंबे समय से अनावश्यक खर्चों में बनी हुई अधिकता पर ब्रेक लगेगी, आय में वृद्धि होगी। एक तो गुरु चंडाल योग से मुक्ति, दूसरा राहु का लाभ भाव में प्रवेश और तीसरा शनि की चाल में यू टर्न। इस समय के साथ साथ नव वर्ष 2024 को भी बेहतरीन और महत्वपूर्ण बना देगा। इन तीनों माह में राशि स्वामी शुक्र भी विशेष रूप से आप पर मेहरबान रहेगा। वीडियो में इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Vrishabha rashi वाले दोस्तों, कैसे हो? Vrishabha rashi के अलावा Vrishabha लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, शुरुआत करते हैं बड़े बदलावों से। लंबे समय से आपकी राशि के व्यय भाव पर धनकारक गुरु और चंडाल राहु का युति योग बैंक बैलेंस को प्रभावित कर रहा है। इस युति योग को गुरु चंडाल योग के नाम से भी जाना जाता है। व्यय भाव पर इस योग के निर्माण से कहीं ना कहीं से खर्चे निकल कर सामने आ रहे हैं। राहु के कुप्रभाव से गुरु की शुभता भी पूर्ण रूप से कलंकित हो रखी है। गुरु के व्यय भाव पर प्रभाव से शुभ कार्य जैसे दान पुण्य और परोपकार संबंधी कार्यों पर खर्चे के योग बनते हैं, लेकिन राहु का प्रभाव अनावश्यक खर्चों और अनैतिक खर्चों के योग बढ़ा रहा है। अब 30 अक्टूबर से अनावश्यक खर्चों में कमी आएगी, फालतू के खर्चों पर लगाम लगेगी, गुरु चंडाल योग से छुटकारा मिलेगा। 30 अक्टूबर को राहु केतु राशि परिवर्तन कर एक एक भाव पीछे चले जाएंगे। केतु छठे भाव से पंचम भाव में प्रवेश कर जाएगा तो राहु व्यय भाव से निकलकर आय भाव में प्रवेश कर जाएगा, जहां पर पासा पलट जाएगा। व्यय भाव से निकलकर राहु का आय भाव में प्रवेश गेम चेंजर का कार्य करेगा। लंबे समय से व्यय भाव पर संचार कर राहु ने आपके जो खर्चे करवाए हैं, अब वही राहु आपके खाली पड़े खजाने को भरने का कार्य करेगा। आप बचत करने में सफल रहेंगे। जमा पूंजी में वृद्धि से बैंक बैलेंस बढ़ेगा। लगातार नीचे की ओर जा रहा आपका आर्थिक ग्राफ अब यू टर्न लेगा तथा ऊपर की ओर चलना शुरू कर देगा। केवल नवंबर और दिसंबर माह ही नहीं बल्कि आने वाले 18 मास राहु के संबंध में लाभप्रद रहेंगे।
राहु की आय भाव पर कृपया बनी रहेगी। बाहुबली राहु का लाभ भाव पर संचार मेहनत, पराक्रम, बाहुबल और प्रयासों से लाभ मार्ग प्रशस्त करेगा। एक तरह से समझे राहु का जब मिलेगा साथ तब नहीं रहेगी डर और गम की कोई बात। चालाक, चतुर, मायावी, शरारती, षड्यंत्रकारी और राजनीति कारक राहु का लाभ भाव पर संचार राजनीति क्षेत्र से जुड़े दोस्तों के लिए भी विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। साम दाम दंड भेद की नीति में निपुण बनाएगा। राहु जीवन में अचानक से होने वाली घटनाओं से संबंधित है, इसलिए भी राहु का लाभ भाव पर संचार काफी सकारात्मक है। अकस्मात से लाभ के योग बनेंगे। राहु ने पिछले व्यय भाव पर संचार से आपके अकस्मात से खर्चे करवाए होंगे, लेकिन अब चिंता का कोई विषय नहीं है, निश्चिंत रहें। अब अचानक से होने वाले बहुत बड़े लाभ के लिए तैयार हो जाएं। आय एवं लाभ की स्थिति अत्यधिक मजबूत बनेगी। राहु ने पिछले गोचर में विदेश संबंधी खर्चे भी करवाए होंगे, लेकिन अब विदेशी स्रोतों से लाभ के योग बनेंगे। गुरु चंडाल योग से मुक्ति के बाद गुरु का भी बल बढ़ जाएगा। पिछले समय से गुरु चंडाल योग ने संतान क्षेत्र से संबंधित भी खूब खर्चे करवाए होंगे। अब संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे, केवल जरूरी खर्चे ही करेंगे। कर्म भाव पर वक्री अवस्था में संचार कर रहे शनि ने भी खर्चों में वृद्धि करने और परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। एक सप्ताह के भीतर महत्वपूर्ण बदलाव होंगे। 30 अक्टूबर को गुरु चंडाल योग से मुक्ति, राहु का लाभ भाव में प्रवेश, तो 4 नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न काफी सकारात्मक रहेगा। वक्री अवस्था में संचार कर रहा शनि मार्गी हो जाएगा। पिछले समय से शनि से बुरी शनि की वक्र दृष्टियां बनी हुई हैं। यह वक्र दृष्टियां अधिक नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रही है। कर्म भाव पर शनि का वक्री अवस्था में संचार करियर को भी प्रभावित कर रहा है। अपने कार्यों के प्रति अस्थिरता, असमंजस और असंतुष्टि जैसे भाव पैदा हो रहे हैं। कार्यों में परिवर्तन के विचार बार-बार मन पर हावी हो रहे हैं। कर्म भाव से शनि की व्यय, सुख और दंपत्य भाव पर वक्र दृष्टि सुख शांति को बुरी तरह से प्रभावित कर रही है। दंपत्य सुख भी प्रभावित हो रखा है। 4 नवंबर से जब शनि उल्टी चाल से सीधा हो जाएगा, इन सब नकारात्मक प्रभावों से बहुत बड़ी राहत मिलेगी। अपने कार्यों के प्रति रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी, मन में स्थिरता आएगी, सुख चैन में वृद्धि होगी।
असमंजस जैसे भाव दूर होंगे। घर परिवार और दाम्पत्य जीवन में भी सकारात्मक मोड़ आएगा। जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। माता जी के भी सुख, स्नेह और सहयोग में वृद्धि होगी। पिछले समय से शनि के वक्र प्रभाव के कारणवश माता जी को स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी होगी है तो उस परेशानी से भी राहत मिलेगी। शनि का वक्र प्रभाव नौकरी पेशा दोस्तों के कार्यस्थल पर वाद विवाद पैदा कर रहा है। अब सीधा चलने से सहकर्मियों, वरिष्ठ अधिकारियों या उच्च अधिकारी वर्ग के साथ कोई मन मुटाव पैदा हो चुके हैं तो वह दूर होंगे। संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। विदेश संबंधी अधूरे पड़े कार्यों में तेजी आएगी। मल्टीनेशनल कंपनी में कार्य करने के मौके मिल सकते हैं। इन तीनों माह में छोटी अवधि तक एक राशि पर संचार करने वाले ग्रहों सूर्य, बुध, मंगल और शुक्र की चाल पर एक नजर डालते हैं। शुरुआत करते हैं राशि स्वामी शुक्र की चाल से। दो अक्टूबर को शुक्र आपकी राशि के चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा। चतुर्थ भाव पर शुक्र के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र का चतुर्थ भाव पर संचार लग्जरी लाइफस्टाइल में वृद्धि करता है। चतुर्थ भाव कुंडली का बहुत शुभ और महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव से मन, माँ, मातृभूमि, भूमि भवन, जमीन जायदाद, सुख, जनता और वाहन आदि का विचार किया जाता है। इसलिए इस भाव को सुख भाव के नाम से भी जाना जाता है। हर प्रकार के सुखों के कारक शुक्र का सुख भाव पर संचार सुखों में वृद्धि करेगा। भौतिक सुखों का विस्तार होगा। घर परिवार में भी सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। राशि स्वामी के रूप में शुक्र की यह स्थिति और अधिक महत्वपूर्ण बन गई है। स्वास्थ्य को भी बेहतर बनाए रखेगी। उत्तम वाहन सुख के योग बनेंगे। दो अक्टूबर से लेकर तीन नवंबर तक सुख भाव पर शुक्र का संचार आपके मन को उत्साहित एवं प्रफुल्लित बनाए रखेगा तथा मन में प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। तीन नवंबर से लेकर तीस नवंबर तक शुक्र आपकी राशि के पंचम भाव पर संचार करेगा। पंचम भाव पर भी शुक्र के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। संतान के साथ संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। विद्यार्थियों को शुक्र क्रिएटिव बनाएगा। क्रिएटिविटी के क्षेत्र में विद्यार्थी अच्छा कार्य करेंगे। प्रेमियों को मौज करा देगा। प्रेमी प्रेम संबंधों के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी निवेश कार्यों से लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। Acting, dancing, modelling, drawing, painting, या अन्य कला के क्षेत्र से जुड़े दोस्तों को भी शुक्र के शुभ गोचर का बहुत लाभ मिलेगा। दीपावली के समय शुक्र की यह स्थिति महत्वपूर्ण है। 30 नवंबर से लेकर दिसंबर एंड तक शुक्र छठे भाव अपने भाव पर संचार करेगा। छठे भाव पर अधिकतर ग्रह नकारात्मक ऊर्जा पैदा करते हैं, परंतु शुक्र का अपने भाव पर संचार काफी सकारात्मक रहेगा। विघ्न बाधा और विपत्तियों का नाश करेगा, शत्रुओं की संख्या में कमी आएगी। कुल मिलाकर तीनों माह शुक्र आप पर मेहरबान रहेगा, शुक्र की कृपा बरसती रहेगी। बात करें राशि स्वामी शुक्र के मित्र ग्रह बुध की, तो आपकी राशि के लिए बुध महत्वपूर्ण ग्रह है, क्योंकि आपकी राशि के लिए बुध धन और पंचम भाव का स्वामी है। 19 अक्टूबर तक बुध पंचम भाव अपने भाव पर संचार करेगा। बुद्धि कारक बुध का बुद्धि स्थान पर संचार विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा, बुद्धि बल में वृद्धि करेगा। 19 अक्टूबर से लेकर 6 नवंबर तक बुध छठे भाव पर संचार करेगा, इसलिए इस अवधि में धन का लेन देन सोच विचार कर करें। फालतू के खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता रहेगी। प्रेमी अपने प्रेमी जन पर खूब खर्चा करेंगे। प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने और यात्रा करने के मौके मिलेंगे। विद्यार्थी शिक्षा के संबंध में कोई खर्चा कर सकते हैं। कोई निवेश करने जा रहे हैं तो बुद्धि विवेक से सोच विचार कर करें, नहीं तो इस अवधि में निवेश कार्य को टाल दे तो अधिक बेहतर रहेगा। 6 नवंबर से लेकर 27 नवंबर तक बुध सप्तम भाव पर संचार करेगा। धन भाव के स्वामी बुध का सप्तम भाव पर संचार जीवन साथी, भागीदार और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ के योग बनाएगा। इस अवधि में दीपावली भी है, इसलिए दीपावली के समय व्यापार कारक बुध का व्यापार भाव पर संचार व्यापारी दोस्तों के लिए विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। अच्छे मुनाफे की उम्मीद की जा सकती है। दिसंबर माह में बुध अष्टम भाव पर संचार करेगा। इस समय प्रेमियों को अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। अपने प्रेम संबंधों का किसी के आगे खुलासा ना करें। इस अवधि में प्रेमी जन से कम ही मिले तो बेहतर रहेगा। आपके प्रेम संबंधों से चिढ़ने और विरोधाभास रखने वाले षड्यंत्र रच परस्पर मन मुटाव पैदा करने के पूरी ओर प्रयत्न करेंगे। इस अवधि में बुध के मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। बात करें आक्रामक लड़ाकू और क्रोधी ग्रहों सूर्य और मंगल की, तो अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह तक सूर्य और मंगल छठे भाव से अपना सफर शुरू कर अष्टम भाव तक अपना सफर खत्म करेंगे। अक्टूबर माह में दोनों का संचार उत्तम रहेगा, शत्रुओं से मुक्ति दिलाएगा, शत्रु नाशक का कार्य करेगा, आपके रोब और रुतबे में वृद्धि करेगा। समाज में आपके अधिकार और प्रभाव क्षेत्र का विस्तार हो सकता है, लेकिन नवंबर और दिसंबर में आपको अपने क्रोध, वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी, नहीं तो दंपत्य सुख प्रभावित हो सकता है। जीवन साथी के साथ साथ ससुराल पक्ष के साथ भी मतभेद गहरा सकते हैं, इसलिए नवंबर और दिसंबर माह में क्रोध एवं अहम से दूरी बनाकर रखें।
सूर्य और मंगल जनित ऊर्जा का उचित लाभ उठाएं। कुल मिलाकर इस समय का महत्वपूर्ण ग्रह बाहुबली राहु रहेगा। राहु की इस समय के साथ साथ नव वर्ष 2024 में भी कृपया प्राप्त होती रहेगी। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में बाहुबली राहु की जय जयकार अवश्य करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।